नमस्कार दोस्तों, employee khabar चैनल के एक और नए वीडियो में आप सभी दोस्तों का फिर से एक बार स्वागत है। ईपीएस 95 पेंशन कर्मचारी पेंशन योजना ईपीएस 95 योजना को लेकर भारत सरकार श्रम और रोजगार मंत्रालय से लोकसभा में आंतरिक प्रश्न संख्या 207 के तहत सोमवार 18 जुलाई 2022 को लोकसभा में सवाल और जवाब यहां पर हुए हैं। आइए जानते हैं इस प्रपत्र के माध्यम से कि क्या सवाल यहां पर श्रम मंत्रालय से पूछे गए हैं और उनके क्या जवाब यहां पर दिए गए हैं। यहाँ पर श्री राजमोहन उन्नीथन जी की ओर से श्रम और रोजगार मंत्री से यहाँ पर सवाल किए गए हैं, जो कि चार सवाल है। पहला सवाल था कि क्या यह सच है कि भविष्य निधि पेंशन में आरंभ से अब तक 30 लाख पात्र व्यक्तियों को एक हज़ार रुपये से कम यानी कि न्यूनतम पेंशन प्राप्त नहीं हुई है। दूसरा सवाल है कि क्या सरकार ने प्रत्येक 10 वर्ष पर कर्मचारी पेंशन योजना की समीक्षा और संशोधन के लिए कदम उठाए हैं, और यदि हाँ तो तत्संबंधित ब्यौरा क्या है, और यदि नहीं तो इसके क्या कारण है। अगला सवाल था कि क्या सर्वोच्च न्यायालय ने सेवानिवृत्ति होने वाले कर्मचारियों को पेंशन का भुगतान न होने की जांच करने के लिए तीन सदस्यीय पीठ का गठन किया है, और यदि हाँ तो तत्संबंधित ब्यौरा क्या है, और क्या सरकार भविष्य निधि पेंशन में व्यापक संशोधन पर कार्य कर रही है, और यदि हाँ तो निकट भविष्य में इसे लागू करने की योजना का ब्यौरा क्या है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर पूछे गए थे, जो कि न्यूनतम पेंशन एक हज़ार रुपये और उससे कम मिलने वाले लोगों के लिए है, और सर्वोच्च न्यायालय में चल रहे मुद्दे को लेकर भी यहाँ पर सवाल किए गए हैं। आइए देखते हैं इनके जवाब यहाँ पर श्रम मंत्रालय की तरफ से क्या दिए गए हैं। तो जो पहला सवाल था कि क्या 30 लाख पात्र व्यक्तियों को एक हज़ार रुपये की न्यूनतम पेंशन प्राप्त नहीं हुई है, इसके जवाब में श्रम मंत्रालय ने जवाब दिया है कि जी नहीं, जो कि यहाँ पर सभी ईपीएस 95 पेंशन धारक यहाँ पर जानते हैं कि लगभग 28 लाख ऐसे पेंशन धारक है जिन्हें कि अभी भी एक हज़ार रुपये से कम यहाँ पर पेंशन मिलती है। दो सौ तीन सौ रुपये से लेकर पच्चीस सौ रुपये के बीच में इन्हें यहाँ पर पेंशन मिलती है। और यहाँ पर श्रम मंत्रालय की तरफ से जवाब दिया गया है कि जी नहीं, एक हज़ार रुपये से कम न्यूनतम पेंशन प्राप्त करने वाले कोई पेंशन धारक नहीं है। इस पर आपके क्या विचार है कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। और आपके संज्ञान में ऐसे कितने पेंशन धारक हैं जिन्हें कि एक हज़ार रुपये से कम पेंशन मिल रही है, वो भी कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगला सवाल था कि क्या सरकार ने प्रत्येक 10 वर्ष पर कर्मचारी पेंशन योजना की समीक्षा और संशोधन के लिए कदम उठाए हैं, यदि हाँ तो तत्संबंधित ब्यौरा क्या है और नहीं तो इसके क्या कारण है। इस पर श्रम मंत्रालय की ओर से जवाब आता है कि कर्मचारी पेंशन योजना 1995, कर्मचारी भविष्य निधि और उत्कीर्ण उपबंध अधिनियम उन्नीस सौ बावन की धारा 6 क के द्वारा प्रदत्त शक्तियों के अनुसार केंद्रीय सरकार द्वारा बनाया गया है। ईपीएस 95 दिनांक उन्नीस ग्यारह उन्नीस सौ पंचानवे को लागू किया गया था। योजनाओं की समीक्षा और उसमें संशोधन करना एक सतत प्रक्रिया है। विशेषज्ञ समिति और उच्च अधिकार प्राप्त निगरानी समिति की सिफारिशों को साथ साथ कर्मचारी पेंशन निधि में बीमांकित मूल्यांकन को ध्यान में रखते हुए ईपीएस 95 के उपबंधों को समय समय पर समीक्षा की गई है। ईपीएस 95 के किए गए कुछ महत्वपूर्ण संशोधन यहाँ पर बताए गए हैं। तो यहाँ पर भी आपको ये अवगत हो कि पिछले कई बार जब यहाँ पर संसद में इसी मुद्दे को उठाया गया, इसी सवाल को पूछा गया, तब यहाँ पर ये जवाब आता था कि ईपीएस 95 योजना घाटे में चलने के कारण, इसका बजट घाटे में चलने के कारण कोई भी यहाँ पर समीक्षा नहीं की गई। लेकिन आज यहाँ पर जो श्रम मंत्रालय की तरफ से जवाब आया है उसमें इसकी समीक्षा की गई है, इसके बारे में यहाँ पर जानकारी दी है। ये समीक्षा एक नौ दो हज़ार चौदह जो कि मजदूरी सीमा को छः हज़ार रुपये से बढ़ाकर पंद्रह हज़ार रुपये किया जाना, pension आकलन के रूप में एक हज़ार रुपये न्यूनतम pension प्राप्त करने वाले जो कर्मचारी है उन्हें न्यूनतम pension एक हज़ार यहाँ पर देना आदि संशोधन किए गए हैं, इस बारे में जानकारी दी गई है। लेकिन आपको अवगत हो कि उन्नीस सौ पंचानवे से लेकर 2014 के बीच में कोई भी संशोधन नहीं किया गया और 2014 के बाद से लेकर अब तक भी कोई संशोधन नहीं किया गया है। यानी कि कुल मिलाकर जिस योजना में ये कहा जाता था कि प्रतिवर्ष इस योजना का मूल्यांकन किया जाएगा, उसमें उन्नीस सौ पंचानवे से लेकर आज 2022 तक केवल एक बार मूल्यांकन किया गया है। अगले सवाल का जवाब देते हुए श्रम मंत्रालय की तरफ से जवाब दिया गया है कि भारत संघ तथा कर्मचारी भविष्य निधि EPFO ने माननीय केरल उच्च न्यायालय के दिनांक 12/10/2018 के निर्णय को माननीय उच्च न्यायालय में चुनौती दी है, जिसके द्वारा ईपीएस 95 में 2014 में किए गए संशोधनों को रद्द किया गया है। माननीय उच्च न्यायालय ने वर्ष 2019 की विशेष अनुमति याचिका, जिसकी याचिका नंबर यहां पर दिया गया है, संबंधित मामलों में अपने दिनांक 24/8/2021 के आदेश के माध्यम से मामलों को कम से कम तीन न्यायाधीशों की पीठ के समक्ष प्रस्तुत करने के निर्देश दिए हैं और अभी मामला न्यायाधीन है। यानी कि आपको यहाँ पर कई तरह की खबरें मिलती होगी कि सुप्रीम कोर्ट से ये निर्णय आ गया, सुप्रीम कोर्ट से वो निर्णय आ गया, सुप्रीम कोर्ट से इस तरह की pension लागू हुई है। तो इस संबंध में यहाँ पर जो है क्लियर किया गया है कि मामला अभी न्यायाधीन है। सर्वोच्च न्यायालय में तीन न्यायाधीशों की पीठ के समकक्ष यह मामला अभी न्यायाधीन है। इस पर कोई फाइनल डिसीजन उच्च pension को लेकर सर्वोच्च न्यायालय में जो केसेस चल रहे हैं उनको लेकर नहीं आया है। अगला जो सवाल था कि क्या pension में कुछ प्रावधान यहाँ पर लाने जा रही है सरकार, तो उसी को लेकर कहा गया है कि सामाजिक सुरक्षा संहिता 2022 को दिनांक 29/9/2020 की अधिसूचित किया गया था, जिसमें कर्मचारी भविष्य निधि एवं प्रकीर्ण उपबंध अधिनियम 1952 सहित नौ केंद्रीय श्रम विधानों को समाहित किया गया है। नई संहिता की धारा 15 में कर्मचारियों और उनके परिवार के सदस्यों के लिए pension सहित विभिन्न योजनाएं बनाने की परिकल्पना की गई है। हालांकि उक्त संहिता को अभी लागू नहीं किया जाना है।
यानी कि ईपीएस 95 पेंशन में कई तरह के सुधार, कई तरह के नियमों में बदलाव की प्रक्रिया चल रही है, लेकिन उक्त संहिता को अभी लागू नहीं किया गया है। आने वाली सीबीटी की बैठक में हो सकता है ईपीएस 95 की पेंशन में कुछ यहाँ पर आपको ठोस निर्णय लेते हुए कुछ नियमों में बदलाव देखने को मिले। तो इस तरह से भारत सरकार श्रम और रोजगार मंत्रालय से लोकसभा में पूछे गए सवालों के जवाब में श्रम मंत्रालय की तरफ से ईपीएस 95 पेंशन धारकों के संबंधित प्रश्नों के कुछ इस तरह से जवाब दिए गए हैं। इन श्रम मंत्रालय की तरफ से आए जवाबों से आप कितने संतुष्ट हैं ये हमें कमेंट्स करके जरूर बताइएगा। और ये वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में किसी जानकारी के साथ, तब तक के लिए बने रहिएगा employee khabar चैनल के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।